जय हिंद साथियों, आज की डेट में आपके लिए लेकर आया हूँ एक नई वैकेंसी की जानकारी, जिसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया Gujarat metro rail corporation limited की तरफ से। ये आपके लिए अच्छा यहाँ पर मौका देखने को मिल रहा है, जिसमें आईटीआई और यहाँ पर जो छात्र डिग्री डिप्लोमा कंप्लीट कर चुके हैं उनके लिए यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल रही है, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप, कितने उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और इस फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या है। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा और नोटिफिकेशन आप प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर आप वैकेंसी का नोटिफिकेशन डेट देखिए, आपको देखने को मिलता है 25 जनवरी 2023 को, अर्थात आज की डेट में नोटिफिकेशन जारी किया गया। जिसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो इसमें जो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे ITI holder and diploma technician के यहाँ पर छात्र जो है फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि यहाँ पर पोस्ट की बात करें और यहाँ पर क्वालिफिकेशन की, तो पोस्ट जो आपको देखने को मिलता है इसमें टोटल आपको ट्रेड यहाँ पर टेक्नीशियन के अंतर्गत और यहाँ पर आपको टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप डिप्लोमा, तो टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप आईटीआई वाले यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे इस पोस्ट पर, और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप डिप्लोमा इसमें डिप्लोमा के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो आईटीआई के जो कैंडिडेट हैं यहाँ पर टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है इलेक्ट्रीशियन और यहाँ पर मैकेनिकल फिटर, जिसमें इलेक्ट्रीशियन के लिए टोटल 21 सीट खाली है और मैकेनिकल फिटर के लिए यहाँ पर आपको 9 सीट खाली देखने को मिल जाती है। यदि यहाँ पर बात करें उम्र की, तो यहाँ पर आप उम्र देख सकते हैं 18 से 25 वर्ष के जो छात्र हैं वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और उनका जो उम्र काउंट किया जाएगा 8/2/2023 से, मतलब कि 8 फरवरी 2023 से आपका उम्र काउंट किया जाएगा। यदि आपकी उम्र 18 से 25 वर्ष हो जाती है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन भी देखने को मिल जाती है। तो क्वालिफिकेशन वाले सेक्शन में आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाता है इसमें जो क्वालिफिकेशन रखा गया आपका 10वीं पास, अर्थात यहाँ पर आपका 10+2 और आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। आईटीआई ध्यान रखिएगा, आप चाहे यहाँ पर गुजरात से यहाँ पर आए तो जीसीवीटी का आपका यहाँ पर आईटीआई सर्टिफिकेट होगा तो चलेगा, या आपने एनसीवीटी का आईटीआई कर रखा है एनसीवीटी से तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें एससीवीटी वालों के लिए मौका नहीं दिया जा रहा है, मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो डिप्लोमा के छात्र हैं ध्यान रखिएगा, यदि आपने 3 ईयर का डिप्लोमा कोर्स कंप्लीट कर रखा है इंजीनियरिंग से, मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल से, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें आपका गवर्नमेंट से मांगा गया, अदर यहाँ पर से आपका नहीं मांगा गया, तो गवर्नमेंट से होना चाहिए या किसी भी संस्था से, इंस्टीट्यूट से आपका कंप्लीट होना चाहिए। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर जो उम्र के बारे में, छूट के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है कि जो छात्र इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं 18 से यहाँ पर 25 वर्ष उनकी उम्र होनी चाहिए और 8/2/2023 से उनका उम्र काउंट किया जाएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर एज में जो छूट दी जाती है उसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है कि एस सी एस टी के जो छात्र हैं उनके लिए यहाँ पर 5 साल की छूट है और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर 3 साल की छूट रखी गई है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो वीतिका जो आपको स्टिपेंड इसमें दिया जाता है वो यहाँ पर 9000 आपको देने की बात की गई जो छात्र आईटीआई के पास हैं।
और जो छात्र यहाँ पर डिप्लोमा का कोर्स कंप्लीट किए, डिप्लोमा के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करेंगे, उनको दस हज़ार पर मंथ देने की बात कही गई है। यदि यहाँ पर ट्रेनिंग यहाँ पर पीरियड की बात करें तो इसमें जो आपको ट्रेनिंग दी जाएगी वन ईयर की। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पीरियड आप वन ईयर साफ तौर पे लिखा गया, तो इसमें आपको एक साल का जो है इसमें ट्रेनिंग के लिए रखा जाएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो सिलेक्शन के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो सिलेक्शन जो आपका इसमें होने वाला है वो आपका रिटेन टेस्ट और यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के अंतर्गत आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यदि आप आईटीआई के छात्र हैं या डिप्लोमा धारक स्टूडेंट हैं, यदि आपको कोई भी वैकेंसी की जानकारी चाहिए, चाहे वो अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत आती है या जॉब के अंतर्गत आती है, यदि आपको जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करें, आपको हर एक वैकेंसी की जानकारी मिलती रहेगी। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर इसके बारे में कुछ अदर भी चीज़ यहाँ पर बताई गई वेरिफिकेशन के बारे में। यदि जो भी कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करते हैं, यदि उनका यहाँ पर लिस्ट में नाम आ जाता है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनको बुलाया जाएगा। और ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, ध्यान रखिएगा ये जो आपका किया जाएगा, जब यहाँ पर जो लोकेशन यहाँ पर बताया जाएगा वो आपको ईमेल के माध्यम से पता चल जाएगा, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो जो भी आप फॉर्म भरते समय ईमेल यूज कीजिएगा वो आपका हमेशा एक्टिव होना चाहिए। दूसरी बात ध्यान रखिएगा, यदि आप अप्रेंटिसशिप यहाँ पर पहले किसी भी संस्था से आपने कर रखा है, चाहे वो प्राइवेट संस्था हो या गवर्नमेंट संस्था हो, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, इसको आप ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर इसके बारे में पूरी जानकारी इन्होंने दे रखी है कि कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। तो ये जो फॉर्म अप्लाई होगा अप्रेंटिसशिप की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर देखिए W W W apprenticeship India dot G O V dot in, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अदर वेबसाइट से आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन अप्लाई करने से पहले आपको यहाँ पर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत पड़ेगी। तो यदि आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां से आप एक छोटी सी वीडियो देखकर आसानी से रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर बताया गया है जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो ये आपको कोड जो है यूज करना है। आईटीआई छात्रों के लिए ध्यान रखिएगा, यदि आप मैकेनिकल के अंतर्गत फीटर अंतर्गत आपने आईटीआई कंप्लीट किया है तो ये कोड आपको अप्लाई करने के समय लगेगा, और जो छात्र इलेक्ट्रीशियन से है उनके लिए ये कोड की जरूरत पड़ेगी। बाकी यहाँ पर मैं आपको जल्द इसके ऊपर एक वीडियो बनाकर बताऊंगा कि कैसे आप मोबाइल के द्वारा इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यदि आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताइएगा। और यहाँ पर बात करें अप्लाई डेट की, तो 25 जनवरी 2023 को आज की डेट में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया। और दूसरी बात ध्यान रखिएगा, ये जो फॉर्म आपका एक्टिव होगा, फॉर्म भरना शुरू होगा वो 25 जनवरी से, अर्थात आज की डेट से फॉर्म भरना स्टार्ट भी हो चुका है। और यहाँ पर लास्ट डेट इसका देख सकते हैं 8 फरवरी 2023 से इसका लास्ट डेट यहाँ पर कंफर्म कर दिया गया कि 8 फरवरी दो हज़ार, अ, जो तेईस है उसमें आपका लास्ट डेट इसका कंफर्म कर दिया है। इस दिन जो है इसका डेट समाप्त हो जाएगा। इसमें आप फॉर्म को अप्लाई जरूर कीजिएगा। यदि आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं यहाँ पर रेलवे के द्वारा तो आपके लिए सुनहरा मौका है। और वो भी यहाँ पर देख सकते हैं मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन GMRC की तरफ से नोटिफिकेशन दिया गया, तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप इसमें फॉर्म को अप्लाई जरूर कीजिएगा।